स्वागत है आप सभी का UP Mukhya Sevika bharti को लेकर के बात करेंगे। कल हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने आपको एग्ज़ाम डेट को लेकर के बताया था कि आपका एग्ज़ाम फरवरी में भी होने की संभावना कम है, फरवरी में भी, फरवरी 2023 में भी होने की संभावना कम है और मार्च तक आपका एग्ज़ाम डेट होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन आप लोग फरवरी मंथ को फरवरी मंथ को ही मान करके तैयारी करते चले। बाकी तो हमने बहुत पहले कहा था कि आप जनवरी को ही मान के चले, दिसंबर लास्ट या फिर जनवरी में। तो फिलहाल में दिसंबर तो बीत चुका है, नया वर्ष शुरू हो चुका है और आप सभी को हमारे तरफ से नए वर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएं। ये नया वर्ष आप सभी के जीवन में नई सफलता, नई खुशियां लेकर के आए। यूपी ट्रिपल एस सी आयोग से कोई भी अपडेट जब भी दी जाती है, आप ये समझ लीजिए कि हमेशा सबको अनिश्चितता बनी रहती है, बताने वाले को भी और जो आप सुनते हैं आपको भी, क्योंकि कंफर्म नहीं होता है। इतना ही नहीं, अगर आयोग कैलेंडर भी अगर जारी कर दे अपना, तो भी आप समझ लीजिए कि उसमें भी एक से दो महीने डिले होना बिल्कुल तय है। अभी आयोग में कुछ इंटरव्यू करवाए जा रहे हैं, कुछ डीबी के रिजल्ट आएंगे, एक से दो महीने सब कुछ आगे बढ़ गया। आपका एग्जाम डेट भी एक से दो महीने आगे चला गया। पहले जो आपका एग्ज़ाम जनवरी में हो जाना था, अब वो एग्ज़ाम आपका मार्च में ही होने की उम्मीद है, फरवरी तक भी होने की उम्मीद नहीं है। शॉर्ट लिस्ट की नोटिस भी आपका दिसंबर में आ जाना था, लेट से लेट दिसंबर लास्ट तक। बाकी तो हमने दिसंबर फर्स्ट वीक तक अपडेट दी थी कि दिसंबर फर्स्ट वीक तक दे देंगे। बीच में पहले कुछ काम शुरू हुआ, उसके बाद फिर काम रोक दिया गया, फिर फाइल आती है, काम शुरू होता है, फिर रोक दी जाती है। और अभी आप देखेंगे अभी भी काम थोड़ा सा हुआ था, फिर काम आपका रुका हुआ है शॉर्ट लिस्टिंग की। और कम से कम 10 से 15 दिन के बाद ही आपकी भर्ती पर फिर से काम होगा शॉर्ट लिस्टिंग का। यानी जनवरी के लास्ट तक आप मान के चलें या जनवरी के थर्ड वीक तक, थर्ड वीक तक भी आ सकता है शॉर्ट लिस्ट की नोटिस। तो भी आपका एग्ज़ाम फरवरी के लास्ट तक भी हो जाए तो आ, इसे उम्मीद तो कम है, लेकिन हो सकता है। इसीलिए मेरा आप सभी से, सभी बहनों से निवेदन है कि अगर आपको अतिरिक्त समय मिलेगा आप उसमें रिवीजन करें, लेकिन आप ये मान के न चलें कि एग्ज़ाम बहुत डिले होगा फिर आप तैयारी अच्छे से न करें। और अगर आपका एग्ज़ाम डेट पहले आ गया तो फिर आपके लिए कहीं ना कहीं फिर चीज़ों को दोहराना, रिवाइज करना, फिर उतने कम समय में अच्छी तैयारी करना दिक्कतें हो जाती हैं। तैयारी करिए, कंपटीशन अच्छा खासा रहने वाला है। पीईटी में 10 नंबर के आसपास जिनके भी हों, जनरल में हो, ईडब्ल्यूएस में हो, ओबीसी में हो, सब लोग तैयारी करिए। जो लोग कह रहे हैं 15-20 नंबर, आपको मौका मिलेगा, आप तैयारी अगर नहीं किए उनकी बात सुन करके तो नुकसान सिर्फ आपको होगा, उनसे आप क्या कहने जाएंगे। अनुमान से चीज़ें लोगों को बताना होता है। जितने फॉर्म भरे गए हैं और शॉर्ट लिस्टिंग 15 टाइम्स के हिसाब से हमने कहा था आप सभी से कि उसमें लगभग 30 गुना कैटेगरी वाइज हो जाता है, हालांकि 15 गुना का ही नियम है। इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूँ, आप किसी भी कैटेगरी में हो, 10 से भी नीचे नंबर हो आपके, तब भी, भी आप तैयारी करिए। और कुछ कैटेगरी में जिनके एक नंबर होंगे उनको शत प्रतिशत मौका मिलेगा, जैसे एस टी कैटेगरी हो गई, इसी तरह से एससी है, तीन चार पाँच नंबर वालों को भी मौका मिल सकता है, पूरी उम्मीद है। जनरल ओबीसी में भी दस नंबर से नीचे आ सकती है पीईटी की कट ऑफ। पहले जो लोग तीस नंबर बता रहे थे, फिर वो पच्चीस पर, बीस पर, अभी धीरे धीरे वो लोग भी दस पर आने लगे हैं, क्योंकि हमारे द्वारा जो कुछ भी आपको चीज़ें बहुत पहले से बताई जा रही हैं, सही बताई जा रही हैं। एक बार जब केवीएस का नोटिफिकेशन आया था, एक गलती से हमने आपको अपडेट दे दी थी, हालांकि हमने वो वीडियो फिर हटा दिया था, जिसमें हमने ये बोल दिया था कि अर्हता में आपको तीनों साल स्नातक होना चाहिए, जबकि आपकी भर्ती में ऐसा नहीं है। एक जो आरटीआई का रिप्लाई बता करके चीज़ें बार बार दिखाई जा रही हैं सबके द्वारा, वो आरटीआई का रिप्लाई है ही नहीं। वो जिस पोर्टल का रिप्लाई आया हुआ है उसकी ऑथेंटिसिटी या फिर उसकी गारंटी वो पोर्टल स्वयं भी नहीं लेते हैं। और जो बहनें उस पोर्टल की या जो बताने वाले लोग हैं, दावा तो कर रहे हैं बहुत अच्छे से, लेकिन उन्हें ये नहीं पता है कि हज़ारों बहनों का भविष्य जुड़ा हुआ है आपके अपडेट देने से। बहुत सारे लोग हैं हमारा वीडियो कॉपी पेस्ट करते हैं, इवन टाइटल डिस्क्रिप्शन तक कॉपी, थंबनेल तक कॉपी करने लग जाते हैं। कम से कम उनसे इतना रिक्वेस्ट हमारा और है कि आप जो जानकारी है ना उसको भी कॉपी करिए, अपने हिसाब से मत आप उसको मॉडिफाई किया करिए कि नहीं तीन साल नहीं रहेगा तो आपका एक्सेप्ट नहीं होगा। अगर उनको मौका मिलेगा बहनों को, ये तो मुझे शत प्रतिशत पता है, और आप लोगों को भी विश्वास रहना चाहिए जिनका तीनों ईयर नहीं है। देखिए आप लोगों में से बहुत लोग तर्क देते हैं उस भर्ती में वैसे हुआ, उस भर्ती में वैसे हुआ। आपकी भर्ती और जो नियमावली है उन्नीस सौ बानवे मुख्य सेविका की, सब कुछ सभी तथ्यों के आधार पर आपको चीज़ें बताई जा रही हैं। ना तो स्नातक में विषय की विशिष्टता मांगी गई है, स्पेशलाइजेशन मांगा जाता है, या फिर ये लिखा जाता है कि तीनों ईयर में विषय होना चाहिए तब तक, अगर ऐसा नहीं लिखा गया है तब तक अगर आपके एक वर्ष भी वो विषय है तब भी, भी आप फॉर्म भर सकते हैं। समकक्ष अर्हता को लेकर के भी मैं बता चुका हूँ कि स्नातक होना चाहिए, स्नातक में ही विषय देखे जाएंगे, पीजी का विषय नहीं देखा जाएगा, एमए का विषय नहीं देखा जाएगा। होम साइंस वाले में दिक्कतें होती हैं, किसी का बीए के नाम से, किसी का बीएससी के नाम से, बहुत लोग बीए करते हैं, उसमें अगर मान लीजिए कोई साइंस वाला सब्जेक्ट है तो कैसे माना जाएगा, तो उससे मतलब नहीं है। मतलब सिर्फ ये कि आपका कला वर्ग में आता हो, चाहे आपका वो किसी भी नाम से हो, आप समकक्ष उसके वो अर्हता के अंदर माना जाएगा, विषय आपके स्नातक में होना चाहिए। तो कुल मिलाकर के तीनों साल विषय अनिवार्य नहीं है। बहुत सारी बहनें तो ऐसे ही लोगों की बातें सुन करके उन्होंने फॉर्म भी नहीं भरा, उनको लगा कि हम एलिजिबल तो होंगे नहीं, फॉर्म क्यों भरे। और बहुत सारे बार सारी बहनें फॉर्म भरने के बाद तैयारी नहीं कर रही हैं। मैं जिस दिन फॉर्म भरा भरा जा रहा था आपका, उसके बाद से मैं लगातार कम से कम दस वीडियो हमारे आपके सामने आ चुके होंगे। अभी भी आप जाएंगे पुराने वीडियोज पड़े होंगे, जिसमें दो तीन वीडियो केवल और केवल मैंने इसी को लेकर के बनाया बनाया है कि अगर आपके विषय तीनों साल नहीं हो तब भी, भी आप तैयारी करिए। दो तीन वीडियो हमारे खाली इस टॉपिक पर होंगे कि आपके कितने भी नंबर पेट में कम नंबर हो, पच्चीस तीस वालों को छोड़ दीजिए आप, नुकसान उनका नहीं होगा, तैयारी उनको नहीं करनी, नुकसान आपका होगा। अगर आप सोचते हैं कि नहीं हमारे नंबर कम है तो हम तैयारी क्यों करें। दो तीन वीडियो में केवल पेट कट ऑफ को लेकर के बना चुका हूँ कि तैयारी सब लोग करिए। और लगभग जो है तीस के आसपास टोटल क्लासेस हो चुकी हैं। सभी क्लासेज आप देखते रहिए, कोई भी क्लास आप मिस मत करिएगा। दो बार देखिए, तीन बार देखिए, लेकिन सभी क्लासेज देखिए।
और मैं ऑनेस्टली आप लोगों के लिए ये कोशिश कर रहा हूँ कि अधिक से अधिक बहनों का सिलेक्शन हमारे चैनल से जो जुड़े हैं बहनें, लगभग अधिक से अधिक बहनों का सिलेक्शन हो। सबका तो नहीं कह सकते क्योंकि छब्बीस सौ तिरानवे ही पोस्ट है, लेकिन उस छब्बीस सौ तिरानवे पोस्ट पर अधिक से अधिक बहनें जो हमारे चैनल से जुड़ी हैं आपका सिलेक्शन हो। आपको हमारे चैनल से सही जानकारी प्राप्त होती रहे, आपकी तैयारी हमारे चैनल के माध्यम से अच्छी होती रहे। जितना भी आपको हम स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराएं बहुत अच्छा हो, यूनिक हो, आपकी बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड हो, हमारी ये कोशिश होती है। एक एक प्रश्न हम ढूंढ ढूंढ करके क्लासेज में बनाते हैं, प्रैक्टिस बनाते हैं। कोई भी क्लास आप लोग प्लीज़ मिस मत किया करिए, वन लाइनर क्लासेस तो बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। तो पेट कट ऑफ को लेकर के, अर्हता, अर्हता को लेकर के, एग्जाम डेट को लेकर के, शॉर्ट लिस्टिंग को लेकर के सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी आप सभी को। अगर अभी भी आपके मन में कोई भी दुविधा हो, कन्फ्यूजन हो, आप हमसे कमेंट करके पूछिए, मैं रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। बाकी अगर आपने वीडियो पूरा सुना होगा तो आपके मन में डाउट नहीं होना चाहिए। बाकी लोग क्या बताते हैं हमें उससे मतलब नहीं है और आप लोगों को भी उससे मतलब नहीं रखना चाहिए। जो लोग अपने हिसाब से चीज़ें बताते रहते हैं उसमें छोड़िए, उनको इग्नोर करिए। आप एलिजिबल हैं तो आप तैयारी करिए। आपने फॉर्म भरा, जो बहनें फॉर्म नहीं भर पाई हैं उन लोगों की बातें सुन करके वो आज तक पछता रही हैं। इसी तरह से जिनके पेट में नंबर कम है वो भी पेट कट ऑफ के तमाम वीडियो देख करके अगर आप तैयारी नहीं कर रहे हैं तो आप कहीं ना कहीं बाद में आपको पछतावा होगा। जो गलत जानकारी देते हैं उनको क्या फ़र्क पड़ना है, नुकसान सिर्फ आपका होता है। इसी तरह से आपका एग्जाम डिले तो हो रहा है, डिले तो होगा आगे, वो तो सभी को पता है, यूपी ट्रिपल सी आयोग है, लेकिन आप हमेशा डिले मान करके न चले, आप तैयारी करें अच्छे से, ठीक है। बाकी टेलीग्राम चैनल और प्लेलिस्ट जिसमें सारे क्लासेस पड़ी होंगी, दोनों की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए जाते हैं। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक करके जितना हो सके आप सभी शेयर जरूर कर दिया करें, ताकि सभी तक जो है सही और ऑथेंटिक जानकारी पहुंचती रहे। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो आप सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।